पूरी दुनिया अजूबों और चमत्कारों से भरी पड़ी है। दुनिया में कुल आठ अजूबे हैं। लगभग पांच हजार साल पुरानी मिस्र की सभ्यता के पिरामिड इन्हीं अजूबों में से एक हैं। वैसे देखा जाए तो मिस्र अपनी मम्मी, फराओ और पिरामिड के लिए विख्यात है, लेकिन यहाँ के इतिहास से जुड़ी अनेक कहानियां हैं जो आज भी वैज्ञानिकों को आश्चर्यचकित करती हैं। लेकिन आज हम आपको प्राचीन सभ्यता के बारे में कुछ ऐसी जानकारियां बताने जा रहे हैं जिनके बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे। नमस्कार दर्शकों, आपके अपने चैनल maid Facts tv पर स्वागत है। ये बात तो सबको ही पता होगी कि मम्मी बनाने के लिए मुर्दे को पट्टी बांधने से पहले उसके अंदरूनी अंग निकाल लिए जाते थे। मुर्दे का दिमाग उसकी नाक से निकाला जाता था। उसके बाद इन अंगों को एक उपकरण में रखा जाता था, लेकिन दिल को नहीं निकाला जाता था क्योंकि ये लोग दिल को आत्मा का प्रतीक मानते थे। इसके बाद शरीर को कई हफ्तों तक नमक में सुखाया जाता था। यह प्रक्रिया शरीर से सभी नमी को निकाल देती थी, जिससे बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीवों का विकास रुक जाता था जो सड़न का कारण बनते थे। नंबर दो, आपको जानकर हैरानी होगी कि गर्भधारण से बचने के लिए प्राचीन मिस्रवासी महिलाएं गर्भ निरोध के लिए मगरमच्छ के मल और शहद को वजाइना में मलती थीं। इससे सीमेन और कर्विक्सेस के बीच एक बैरियर बनाने का काम किया जाता था। ऐतिहासिक दस्तावेजों के मुताबिक यह तरीका बेहद कारगर था। मगरमच्छ के मल में मौजूद अम्लीय तत्व प्रभावशाली शुक्राणुनाशक होते हैं। ऐसा मत सोचिए कि महिलाएं इनका कभी-कभी ही इस्तेमाल करती थीं। उन्मुक्त यौन संबंध के लिए महिलाएं अक्सर ही इसका इस्तेमाल करती थीं और काफी लंबे दौर तक इसका इस्तेमाल चलता रहा। नंबर तीन, बताने से पहले मैं आप लोगों से स्पष्ट कहना चाहूंगा कि इंटरनेट पर इसके बारे में जो भी जानकारी बताया गया है मैं वही यहां बता रहा हूं। आपकी क्या राय है, या फिर अगर कुछ और जानकारी आपके पास है तो आप कमेंट कर सकते हैं। प्राचीन मिस्र की सभ्यता में यह प्रथा थी कि जब कोई अमीर व्यक्ति मर जाता था तो उसके नौकरों या दासों को भी उनके साथ जिंदा दफना दिया जाता था। पहले लोग नौकरों को सिर पर वार करके बेहोश कर देते थे और फिर दफना देते थे। यह प्रथा सदियों तक चली और इसके पीछे कई धार्मिक और सामाजिक कारण थे। उनका मानना था कि मृत व्यक्ति को अपने जीवनकाल में जिस चीज की आवश्यकता थी उसे मृत्यु के बाद भी उसी तरह की आवश्यकता होगी, इसलिए वे मृत व्यक्ति के साथ उसके नौकरों को दफनाते थे ताकि वे मृत्यु के बाद भी उसकी सेवा कर सकें। यह प्रथा ईसा पूर्व तीन सौ ईस्वी के आसपास समाप्त हो गई थी, जब मिस्र पर रोमन साम्राज्य का कब्जा हो गया था। नंबर चार, आपको जानकर हैरानी होगी कि मिस्र में मेकअप करना आवश्यक था। ये लोग सुरमा का प्रयोग करते थे। उनका मानना था कि हरा और काला सुरमा उन्हें सूर्य की किरणों, मक्खियों तथा हानिकारक संक्रमण से बचाए रखता था। इसके अलावा यह सूर्य देव को श्रद्धांजलि और नमन करने का एक तरीका भी था। नंबर पांच, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि प्राचीन मिस्र में जो बौना पैदा होता था उसे खुशकिस्मत माना जाता था, क्योंकि उसका बौनापन उसको आसानी से नौकरी दिला देता था। नौकरी भी ऐसी वैसी नहीं, बल्कि सोने के कारखाने में। नंबर छह, आज के जमाने में हम जिस परफ्यूम का इस्तेमाल कर रहे हैं वह भी इस देश की ही देन है। आपको बता दें कि यहाँ के लोगों ने ही कई साल पहले अपने आप को फ्रेश रखने के लिए परफ्यूम का आविष्कार किया था। कहते हैं कि पुराने जमाने में कई ऐसे परफ्यूम egypt देश में बनाए गए जिसे एक बार लगाने के बाद आप हमेशा फ्रेश फील करते थे। दोस्तों, इस वीडियो का पार्ट टू देखना चाहते हैं तो कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।